अब थ्री तो वी अबाउट केंडल स्टिक चार्ट्स तोड़े अब अपना सेकेंड चैप्टर शुरू कर रहे हैं जो कि है केंडल स्टिक चार्ट्स अब हम सबसे पहले करेंगे चार्ट्स तो चार्ट्स में हमारे पास जूम इट अब इट तो चार्ट्स चाह होते हैं दो चार्ट्स के लिए थोड़ा समस्मझते हैं एक तरीके से ग्राफिकल रेप्रेजेंटेशन है टेक्निकल अनलेसिस में हम लोग चार्ट्स यूज़ करते हैं और यह ग्राफिकल मैथड है है कि दिखाने के लिए स्टॉक के प्राइसेस आज क्या है और प्रीवियस क्या थे तो अल्टिमेटली ग्राफिकल मैथड को अगर आपको चेक करना है तो चार्ट्स की मदद से करते हैं और चार्ट्स में हम लोग टाइम मूमेंट्स को दो चीज़ें प्लॉट करेंगे और करेंगे तो कहां पर प्राइज मुवमेंट प्लॉट की जाती है और कहां पर टाइम फ्रेम प्लॉट किया जाता है यह समझते हैं एक्स एक्स जो होता है अब है यह प्लेश करते हैं किसी भी कین का आले से सफ्वेयर में एक्स एक्सिस पर टाइम प्लेश होता है यह बदला नहीं जा सकता है यह और इसी तरीके से हम प्लॉटिंग करते हैं तो चाहे आप किसी भी तरीके का चार्ट देख रहे हैं चाहे आप टाइपस ऑफ चार्ट डिफरेंट हैं वह मैं अभी आपको बताऊंगा बट यह जो प्लॉटिंग का एक्स और वाई एक्सिस है यह सिमिलर है तो ऐसा कभी नहीं हो सकता निए प्राइस भी हैं और उसी तरीके से चार्ट वहा हुए है चैक्स देखेंगा नीचे इसको बोलते हैं ग्सक्राइब फर्द यहां पर हमेशा time प्लेस होता है तो एक्स पर हमेशा time'll किया जाता है और यसम चैनल फ्राइस टाइम से मतलब होता है इंटरवल जारिके अगर हमारा तो यह हमारा ऑप्राइस है तो यह जो area plot हमने किए यह 5 चैक्सस पर time दिखाता हाइ报 इसी तरीके से हमैरे पर डिफरेंट टाइम में डिफरेंट प्रैइस होते हैं और टाइम फृरेंग मूअ है इस लिए इसले इंपॉस्थ्रे२े पास डेटा को नहीं प्लॉट कर सकते हैं तो इसलिए टाइम एक्स एक्सिस पर आपने पढ़ा भी होगा तो हमने आपको बताया है कि टेक्निकल अनालेसिस में टाइम इंटरवल एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अब हम आते हैं टैप्स ऑफ चार्टके उपर किकितने तरीके के चार्ट हमारे पास अवेलेबल हैं चेक्निकल अनालेसिस में और दिनो जितने भी छार्ट समेशिस कहले को मैं प्लोट करेंगे ऐस को एसा बिसमाज़ लेते हैं जैसे कि यह trials घ्यम गाराए ऐक्सिस and this is all x-axis so this plotting this plotting is time and this plotting is price so time and price यह हमेशा ऐसा ही plot होता है इसको बदला नहीं जा सकता फिक्स है एक्जाम में question जरूरा है confusing आएगा उब बोला जाएगा कि y-axis पे time print होता है x-axis पे price price print होता है तो आपको over false देना है पहला सबसे पहला चार्ट हमारे पास line chart सबसे पहला चार्ट line chart होता है जो मैं भी आपको दिखाऊंगा दूसरा plot हमारे पास है बार चार्ट तीसरा चार्ट हमारे पास candlestick chart तीन तरीके के चार्ट अवेलेबल है technical analysis में जिनको हम use कर रहे हैं although other charts भी अवेलेबल हैं commonly used charts में यह तीन charts है kindly subscribe the course to see full videos learn complete course in 20 videos online subscribe now kindly subscribe the course to see full videos learn complete course in 20 videos online subscribe now